हाई गाईज स्वागत है फिर से आप लोग का एक नई वीडियो पे तो जैसा कि अभी लागडाउन का महोल भी चल दा है कि कुछ करोना महा मारी है और अभी मॉनिंग का ही टाइम है जस्ट हम आए हुए अपनी कुटहन चोराय पे तो अभी हमें चलना है कुटहन सब्जी में वहाँ पर सब्जी तो गहरा है अभी चलते हैं बने लिए आप लोग कांटिनी वीडियो पे हम दिखाते हैं आपको आगे का नजर्णा और वीडियो पे पहली बार है तो लाइक जरू करदे लाइक के साथ में चैनल को सस्क्राइब ज रूख करम के साथ में बेल इगन को जरू कर लए ताकि नए-ए वीडियो को प्रिट सबसे पहले आपको मिलती रहे हैं अब है कि अभी हमा пох Fail At में अभी चलते हैं साख सब्जी खरी देंगे और आपको कितना फीड दिखाई दे रहा हुए देखे रोडों पे विल्कुल गाडिया जाम में लपस चुकी हैं तो कि अभी साधी समारो चल रहा है तो चलते हैं हमें जो कुछ भी साख सब्जी लेना वो लेंगे हमारी सब्जी मंडी में आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि को रोना काल चल रहा है क्योंकि यह दूसरे सो लोग चिपके हुए हैं कोई भी कोविट का फालन नहीं कर रहा है इधर साइड में आपको दिख रहा होगा कितना सारा भीड है यहां पर कुछ लोग हैं जो के मास तो गहरे लगाएंगे बाकी और नहीं लगाएंगे हमारे छेत्र में हमारे जौनपुर सहर में मुरे जिसको कि हम मूली बोलते बड़ी ही फेमस हैं हमारे तरफ सब्जिया लगी हुई है इस तरफ भी और आपको इस तरफ भी तिकरा होगा क्योंकि काफे दोर दरास से लोग आते हैं हां से सब्जिया ले जाते हैं काफे फेमस मार्केट हमारे यहां की सब्जी मंडी इस अधर देख सकते हैं आप खरबूच के कट्टे और तरफ के कट्टे आड़ेटी त्यार हो चुके हैं प्रेख सकते हैं कर दो कर दो कर दो तो अब हम चलते हैं घर के लिए निकलेंगे तो सबसे पहले चलते हैं थोड़ा सा नास्ता कर लेते हैं यहाँ पे जलेवी खाते हैं यह दुकान हमारे बड़े भईयाजी की दुकान है जो कि बगल के ही है काफी फेमस दुकान है इनकी सब्जी मंडी में कि इनकी दुकान का नाम है हरिस्चन जलेवी वाले आप किसी जे भी पूछ सकते हैं हरिस्चन जलेवी वाले की दुकान कहा है बड़ी मसूर है इनकी दुकान और ये गरम-गरम समूझ सो गाइस अभी हम 24 साख सबजी लेनी थी हमें सबजी मंडी से हम टोटल चितनी भी साख सबजी ली थे सारा लेके घर आ चुके हैं और आप लोगों ने देखा कि हमारे खुटाहन की जो सब्जी मंडी थी वहाँ पे कितनी भीड़ भाड थी इसी तरीके से डेली हर सुबा हर दिन यहाँ भीड़ भाड होती है और बढ़े दूर दूर से लोग वाग आते यहाँ पे सब्जी ले जाती है और यहाँ पे थोक रेट से सब्जिया और रेटेल में भी सब्जिया दोनों तरह से मिलती है तो आप लोगों ने हमारे खुटाहन सब्जी मंडी का नजारा देखा तो आप लोगों को हमारा खुटाहन सब्जी मंडी का नजारा कैसा लगए हमें चैट सक्षन में जरूर बताएं और आपके मन में कोई सवाल हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं I hope आप लोग को ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक जरू करें लाइक के साथ में चैनल को सस्क्राइब जरू करें सस्क्राइब के साथ में बेल आईगान को प्रेज जरू कर दे और वीडियो को सेयर करना ना भूले और इसी तरीके के वीडियो हम आपके बीच में लाते रहते हैं तब तक के लिए जहिन वंदे मात्रम